ये उल्टा लटक भी जाएँगे तो ऑर्डिनेंस नहीं ला सकते। ये उल्टा लटक भी जाएँगे तो ऑर्डिनेंस नहीं ला सकते।
ओवैसी जी, सवाल नंबर एक, जो असदुद्दीन ओवैसी पहले ये कहते नहीं थकते थे कि रोजाना सुनवाई कराइए ना सुब्रमण्यम स्वामी, जाइए ना कोर्ट, बोलिए ना रोजाना सुनवाई हो, वो आज सुनवाई टलने पर इतने खुश क्यों हैं?
मैं खुश कहाँ हूँ? मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला लिया है उसको आपको मुझको कबूल करना पड़ेगा। जब सुप्रीम कोर्ट अगर हम हमसे पूछी कि जज आपको बताया नहीं गया होगा कि जब प्रोसीडिंग स्टार्ट हुई ऑनरेबल जजेस ने फैसला ले लिया। यूपी सरकार को जो रिप्रेजेंट कर रहे थे सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि नवंबर में सुनना चाहिए, तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जनवरी में। तो ठीक है, सुप्रीम कोर्ट ने अपना कंसिडर्ड ओपिनियन में फैसला लिया है। अब इसका सवाल मुझसे क्यों पूछ रहे आप? भाई जब जजेस ने फैसला लिया है तो उनको पूछना चाहिए और मैं उनके फैसले को मानना पड़ेगा आपको और हमको।
क्या आपको नहीं लगता है कि अभी आने वाला कोई भी फैसला 2019 को प्रभावित करेगा?
नहीं, मैं मुझे इस बात का सख्ती से एतराज़ है कि इस मसले को 2019 के लोकसभा से चुनाव से जोड़ने की नाकाम कोशिश बीजेपी कर रही है, उससे वो एक्सपोज हो रहे हैं कि आखिर क्यों इसको जोड़ना चाहते वो। ये लास्ट कोर्ट ऑफ अपील है, जो भी इसमें पार्टीज है उनको पूरा मौका मिलना चाहिए कि वो सब्सटैंटिव इश्यूज पर अपनी बात को रखें और सुप्रीम कोर्ट तय करेगा भाई आखिर इसका लोकसभा चुनाव से क्या ताल्लुक है। क्या यही चुनाव का मुद्दा रहेगा या फिर नौजवानों की नौकरी मुद्दा रहेगा? क्या पेट्रोल और डीजल की कीमतें चुनाव का मुद्दा रहेगा या फिर रफाल रहेगा या फिर सीबीआई को जो एक दंगल अखाड़ा बना दिया गया वन और टू का, वो चुनाव का मुद्दा रहेगा? क्या कश्मीर में जो खून रेजी हो रही है वो चुनाव का मुद्दा रहेगा? बीजेपी इन मुद्दों पर हिंदुस्तान की आवाम को नहीं चाहती कि वो इस पर सामने रखकर वोट डालें। बीजेपी नाकाम कोशिश कर रही है कि इसको चुनाव का मुद्दा बनाए। नरेंद्र मोदी अपने चेहरे को पेश करना नहीं चाह रहे, नरेंद्र मोदी अपनी गवर्नमेंट के रिकॉर्ड को पेश करना नहीं चाह रहे। वो ये नहीं समझ पा रहे हैं कि 2018 है, ये 1990 नहीं है, मुल्क बदल चुका है। देश की प्रायोरिटीज में ये चीजें शामिल हैं, महँगाई, नौकरी, रोजगार, पेट्रोल डीजल की कीमतें, कश्मीर में अमन, ये चीजें चाहती हैं। बजाय उसके बीजेपी अभी भी 1990 में जी रही है।
ओवैसी जी, लेकिन क्या ये सच नहीं है कि आपको भी ये मुद्दा सूट करता है? क्योंकि एक तरफ ये राम मंदिर की बात करते हैं तो दूसरी तरफ बाबरी मस्जिद की दुहाई दे देकर आप भी मुस्लिमों की रहनुमा बनना चाहते हैं इस देश में।
मैडम, मैं तो एक फ़कीर आदमी हूँ, आप गवाह हैं, देश जानता है कि बीजेपी को कैसे फायदा हुआ। दो एमपी से लेकर बीजेपी चलेगी 110 120 तक, फिर उसके बाद 98 99 में सरकार बन गई। तो बीजेपी ने इसका इसका पूरा सियासी फायदा उठाया है मैडम। और अगर आप विकीलीक्स में जाएंगे तो विकीलीक्स में तो खुद बीजेपी के एक आज कैबिनेट मिनिस्टर ने कहा कि हाँ, ये हमारे लिए पॉलिटिकल मुद्दा था, ये आस्था का मुद्दा नहीं था। तो फायदा किसने उठाया? हम क्या फायदा उठा रहे हैं? हम तो वही लकीर के फकीर हैं, हम तो वहीं पर रुके हुए हैं। हम आज भी कह रहे हैं कि ये टाइटल सूट है, ये एक जस्टिस का इशू है, मगर बीजेपी और उनके मानने वाले, अब तो यूनियन मिनिस्टर कह रहा है, जिसने संविधान पर ओथ उठाया, वो ये कह रहा है कि हमारे सबर का पैमाना अब लबरेज हो चुका है। क्या ये यूनियन मिनिस्टर, मैं समझता हूं कि नरेंद्र मोदी को एक कैपेबल अटॉर्नी जनरल जो भी है उनको हटाकर इनको बनाना चाहिए, ताकि जनवरी में जब पे, आ, आ, पेशी होगी तो गिरिराज कोर्ट के सामने खड़े होकर कोर्ट के सामने कह दे कि आप हमारे सबर का इम्तिहान मत लीजिए, देखिए कोर्ट क्या कहता है। आप कैसे इसको, आप बार बार ये जुमला कहा जाता है कि 100 करोड़ लोग, 100 करोड़ लोग, अरे भाई ये देश आस्था पर नहीं चल सकता। ये देश में एक, ये देश सिर्फ एक मजहब को नहीं मानता, ये देश हजारों मजहब को मानता है, ये देश मजहब को नहीं मानने वालों को मानता है।
लेकिन यही कोर्ट, यही कोर्ट ओवैसी जी, यही कोर्ट ओवैसी जी, यही कोर्ट सबरीमाला हो, दही हांडी हो या फिर कई और दिवाली में पटाखे की बात हो, आस्था में अपनी अपने फैसले सुनाता है ना, तो फिर तब कहां आस्था का सवाल जाता है, तब कहां संविधान का सवाल जाता है?
सुप्रीम कोर्ट अगर आस्था की बुनियाद पर फैसला नहीं सुनाया है, मुझे बताइए, मिसाल दीजिए आप। जब सबरीमाला के जजमेंट आने से पहले मैडम, जब हम लोग डिबेट करते थे किसी, ए, एक मिनट, जब हम किसी मसले पर डिबेट करते थे तो बीजेपी की तरफ से मुझ पर तनकीद की जाती थी कि आप जेंडर जस्टिस के कायल नहीं है।
नहीं,
अब कहां गया जेंडर जस्टिस सबरीमाला के जजमेंट के बाद? क्या ये बात जेब देता है बीजेपी के नेशनल प्रेसिडेंट को कि वो धमकी दे रहे हैं केरला गवर्नमेंट को, अगर आप जजमेंट इंप्लीमेंट करेंगे तो फिर इसके रिपरकशन होंगे? क्या ये सुप्रीम कोर्ट का कंटेम्प्ट नहीं है? आप आखिर इस, इस देश को किस तरीके से चलाना चाहते हैं? आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम रूलिंग पार्टी हैं, हमारे पास 280 एमपी हैं, हम बाईस स्टेट में हुकूमत कर रहे हैं, तो हमारे मर्जी और हमारी आइडियोलॉजी के मुताबिक फैसला आएगा तो हम कबूल करेंगे।
ठीक है, चलिए दो आखिरी सवाल सर, दो आखिरी,
आप किस किस को धमकी दे देंगे? आप पूरे जमहूरियत के, डेमोक्रेसी के इंस्टीट्यूट को बर्बाद कर देंगे।
दो आखिरी सवाल, क्योंकि आप बार बार कहते हैं कि 100 करोड़ लोगों की आस्था और ये सब पे मत ले जाइए, देश संविधान से चलेगा, लेकिन आप ही फिर बीजेपी को ललकारते हैं कि अध्यादेश लेकर आओ। क्यों ललकारते हैं आप? आपको अच्छा लगता है उस आस्था से खिलवाड़ करना या चुनौती देते हैं आप?
मैडम, मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि आर्टिकल 123 के तहत ये उल्टा लटक भी जाएंगे तो ऑर्डिनेंस नहीं ला सकते। इस्माइल फारूकी का जजमेंट क्लियर है। अगर ये हिमाकत करेंगे और अपने आप को बता देंगे कि ये इस देश का एक ही मजहब है और उसके ऊपर अगर लाएंगे तो आर्टिकल 14 का ये वायलेशन होगा राइट टू इक्वालिटी का। और हमारा जो कानून जो आप और हम मानते हैं वो साफ तौर पर कहता है कि जब एक मसला सुप्रीम कोर्ट में जेर दौरान है, ये कोई ना बिल ला सकते ना ऑर्डिनेंस जारी कर सकते। इसीलिए मैं कह रहा हूं कि आपको चैलेंज कर रहा हूं, मोहन भगवत ने झूठ कहा विज्ञान भवन में और उस झूठ को एक्सपोज हो गए जब उन्होंने दशहरा की स्पीच में कहा कि ऑर्डिनेंस लाइए। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि लाके बताइए ना आप, चलिए।